मैं अब 7th question में आप से बूचा गया है the sum of 3 consecutive multiple of 8 is 888 find the multiple मतलब कहा है अभी आप आपने consecutive का मतलब तो समझ लिया कि consecutive का मतलब क्या होता है मतलब क्या होता है लागातार होता है कि जिसके एक के बात की एक आते हैं अब multiple का मतलब क्या होता है multiples का मतलब होता है table जी के table जैसे क्या होगा 8, 8 to the 16, 8 to the 24 ये होती है 8 की table ये multiples हो और ये क्या है लगातार है जो जो हम किसी भी multiple of 8 को क्या करते हैं plus कर रहे हैं तो क्या आ रहा है 88 आ रहा है मैं आपसे question में बोल दूँ consecutive 3 consecutive multiples of 5 तो आप क्या करेंगे 5 का multiple देखेंगे 5 1s are 5, 5 2s are 10 तो ये क्या होगा टेबल होगा ये multiple of 5 है तो similarly multiple of 8 बोला है इसलिए हम क्या है 8 की table लेंगे वो भी आपको question में दिया हुआ है हम देख लेंगे तो हम क्या करेंगे according to the question let x be the multiple of 8 of 8 the next हो गया the next multiple b x plus 8 और फिर जो third वाला लेंगे हम वो क्या है x plus 8 plus 8 जो क्या हो जाएगा x plus 60 तो हमारे तीनों ये आ गए अब हम क्या करेंगे जब हम इन तीनों को plus करते है तो क्या आता है 8, 8, 8 अब हम bracket को open कर देंगे और जो भी चीज plus हो रहे होगी हम उसको क्या कर देंगे plus कर देंगे तो इधर पर 3x है तो हम क्या कर देंगे 3x लग देंगे और इधर पर 16 में plus 8 करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 24 equals to 8, 8, 8 तो ये जो plus का 24 है इधर पर जाके minus का हो जाएगा जब इसमें से हम minus करेंगे तो कितना आ जाएगा 4, 6, 8 equals to 33, 3x और ये भी 3x अब इस x को इधरी पर रहने देंगे और 3 को इधर पर क्या करेंगे ले जाएगे जब इधर पर पता है ये किसमें है ये multiply में इधर पर जाके divide में हो जाएगा 8, 6, 4 और x जब हम इसको 3 से क्या करेंगे divide करेंगे तो 3, 1s are 3, 3, 1s are 3, 3, 2s are 6 2 करेंगे इधर पर, 3, 8s are 24, 24 से करेंगे हम तो 2 फिर से धर पर करेंगे तो 24 पूरा कट जाएगा, तो x equals to 288 आ जाएगा मतलब first जो है वो क्या है, x equals to हमने क्या लिया है 288 next था x plus 8, तो क्या होगा 288 plus 8 तो क्या होगा 16, 9, 2 next number और तीसरा number हमने क्या लिया था x plus 16 तो यह क्या हो जाएगा 288 plus 16 तो इधर पर क्या आजाएगा, आजाएगा 30 वाला जब आप इन तीनों को plus करेंगे तो आपको 8, 8 और 8 ही मिलेगा अब हम मिलते हैं 8th question में आपको पसंद आई होगी वीडियो, लाइक, कमेंट और सस्क्राइब करना ना भूले